बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए जो है imli ki khatti meethi chutney की रेसिपी लाई हूँ, जो कि आप बना के रखें और बहुत ही मज़ेदार चटनी बन के तैयार होगी और पूरा Ramadan आप इसको मज़े से जो है अपनी डिफरेंट चीज़ों में यूज़ करें। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने 250 ग्राम जो है 250 ग्राम्स जो है मैंने इमली ली है और इसको मैंने 3-4 घंटे के लिए 2 से 3 कप पानी में डाल के इसको अच्छी तरीके से मैंने जो है वो भिगो दिया था। ये अच्छी तरीके से फूल गई है। तो अब जो है हम स्ट्रेनर की मदद से इसको छान लेंगे, अच्छे तरीके से स्ट्रेन कर लेंगे ताकि इसके जितने भी गुठलियाँ वगैरह हैं वो सब निकल जाएँ और एक बहुत ही फ़ाइन सा पल्प जो है हमें हासिल हो जाए। तो इसके लिए आपको ज़रूर इसको जो है एक दफ़ा छान लेना है अच्छे तरीके से और थोड़ा सा पानी शामिल करके आप इसका अच्छी तरीके से पल्प निकाल लीजिए और एक फ़ाइन सा पल्प आपको मिल जाएगा। तो जो है ये आप जो है इस तरीके से आप इसको अच्छी तरह निकाल लीजिए। ये देख लीजिए, अब ये पल्प हमें हासिल हो गया है। अब इसके अंदर जो है हम इसको एक पैन में आप डाल लीजिए, किसी भी फ्राई पैन में या किसी भी सॉस पैन में आपने डाल के अब आपने इसमें जो है वो एक कप तकरीबन जो है पानी का और ऐड करना है। बेसिकली हमने इसको थोड़ा पकाना है, तो इसलिए पकाने के लिए हमें जो है वो थोड़ा सा इसको रनी करना होगा। उसके बाद ये ख़ुद ब खुद पकने के बाद गाढ़ी हो जाएगी। तो एक कप तकरीबन मैंने इसमें पानी और ऐड किया है। अब इसके अंदर हम कुछ spices ऐड करेंगे, जिसमें हम चिली फ्लेक डालेंगे 1 teaspoon, हाफ़ teaspoon जो है हम इसमें चिली पाउडर का ऐड करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है हम इसके अंदर जो है ऐड करेंगे जो हमारा वाइट नमक होता है वो हम इसमें हाफ़ teaspoon ऐड करेंगे। और फिर इसके बाद हाफ़ teaspoon ही हम इसमें ब्लैक वाला नमक जो होता है, kala namak जिसको हम कहते हैं, वो ऐड करेंगे। वो ऐड करने के बाद हम इसमें तकरीबन 4 tbsp जो है वो sugar के ऐड करेंगे। 4 tbsp मैं इसमें चीनी के डालूँगी, जो कि बहुत ही बैलेंस इसकी जो है वो खटास को और spices को करेगा। और 4 ही tbsp मैं इसमें brown sugar के ऐड करूँगी। तो अगर आप चाहें तो खाली चीनी भी ऐड कर सकते हैं या अगर आप चाहें तो खाली brown sugar भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। मैंने 4 tbsp sugar white ली है और 4 tbsp मैंने इसमें जो है वो brown sugar ली है। Brown sugar की जगह आप गुड़ के गुड़ भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब जो है हमने इसको जो है फ्लेम ऑन करके इसको जो है वो चूल्हे पे रख दिया है और अब हम इसको लो फ्लेम के ऊपर पकाना शुरू करेंगे। और बहुत ही अच्छे तरीके से ये जब पक जाएगी तो ये ख़ुद ब खुद ये देखें इसमें बबल्स आने लगे हैं और ये बॉइलिंग जो है वो पॉइंट पे आ गई है। अब ये पकना स्टार्ट करेगी तो तकरीबन 8 से 10 मिनट जो है वो आपने इसको अच्छे तरीके से पका लेना है। और ये देख लीजिए ये गाढ़ी होनी शुरू हो गई है, सारे spices इसमें अच्छे तरीके से पक गए हैं। और ये आप चेक कीजिए कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी हो गई है। अब ये अच्छे तरीके से जब गाढ़ी हो जाएगी 10 से 15 मिनट पकने के बाद, तो आपने जो है वो फ्लेम को ऑफ़ कर देना है।
और फ्लेम ऑफ़ करने के बाद आपने इसको बिल्कुल ठंडा कर लेना है। जब ये बिल्कुल ठंडी होगी तो मज़ीद गाढ़ी होगी थोड़ी सी तो ठंडा करने के बाद जो है आपने फिर इसको एयर टाइट कंटेनर लेना है। साफ़ सुथरा सा आप कंटेनर लें और उस कंटेनर में आपने जो है वो इसको जो है वो रख लेना है। ये देख लीजिए जो है वो अब बिल्कुल सही हो गई है। तो इस स्टेज के ऊपर जो है हम इसका फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। अब ये बिल्कुल ठंडी हो गई है। ठंडी होने के बाद मैंने एक साफ़ सुथरा सा एक कंटेनर लिया। आप प्लास्टिक का ले लें, आप जो है वो ग्लास का ले लें, बस साफ़ सुथरा कंटेनर होना चाहिए, एयर टाइट होना चाहिए और उसमें आप इसको रख लीजिए। इस तरीके से भर के मैंने रख ली है। रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चैनल पर नए हैं दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।